हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब ठीक होंगे। तो ये हमारे ACCOUNTING FOR MATERIAL का जो चैप्टर है उसका सेकंड लेक्चर है। अगर आपने पहला लेक्चर नहीं देखा तो आप ma 1 की प्लेलिस्ट में जाके वो देख देख लीजिएगा, ठीक है। ACCOUNTING FOR MATERIAL lecture 1। अच्छा, पिछले लेक्चर में हमने एक्सप्लेन किया था LIFO, सॉरी FIFO, FIFO हमने एक्सप्लेन किया था विद विद एग्जांपल, एंड उसके बाद हम करेंगे, अब इस लेक्चर में हम कवर करने जा रहे हैं LIFO एंड AVCO, ठीक है। उसके बाद एक दूसरा लेक्चर आएगा, lecture 3 ACCOUNTING FOR MATERIAL, जिसमें हमारा ACCOUNTING FOR MATERIAL चैप्टर जो है वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं FIFO से। ना ये सॉरी FIFO तो हमने पढ़ा था, हम स्टार्ट करेंगे LIFO से। LIFO का मतलब है लास्ट इन फर्स्ट आउट, मतलब जो ऑर्डर, जो material हमें सबसे लास्ट में आया है सबसे पहले हम वो इशू करेंगे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को। तो चलिए एक एग्जांपल लिखते हैं, वही प्रीवियस LIFO FIFO मेथड वाले एग्जांपल हम लिख लेते हैं यहाँ पे, हमारे लिए वो इजी रहेगा। ओके, तो सबसे पहले हमने परचेजेस कर लिए हैं। सबसे पहले हमने परचेज कर लिए हैं हंड्रेड के जी का material, और हर हर पर के जी उसकी प्राइस है डॉलर टू पर के जी, ठीक है। अच्छा, फिर हमने परचेजेस कर लिए हैं, फिर हमने परचेजेस कर लिए हैं टू हंड्रेड, एंड इस बार जो है डॉलर थ्री पर के जी प्राइस है हर के जी की। अच्छा, यहाँ मैं लिख दूँ ये क्वांटिटी है, ये cost पर यूनिट है, ठीक है, ये cost पर यूनिट है। ओके, उसके बाद हमने इशू किया है वन फिफ्टी, वन फिफ्टी के जी हमने इशू किया है, इसकी प्राइस हमें फाइंड करनी है। अच्छा, उसके बाद हमने फिर से परचेजेस कर लिए हैं, कितने के जी के, वन एटी के जी के हमने परचेजेस कर लिए हैं, डॉलर फोर पर के जी। फिर से हमने इशू कर लिए हैं टू हंड्रेड के जी, एंड इस बार हमें फिर से प्राइस फाइंड करनी है, फिर से हमने परचेजेस कर लिए हैं सेवेंटी के जी फॉर एग्जांपल हमने परचेजेस कर लिए हैं, इस बार डॉलर फाइव पर के जी हमें material आया है, ठीक है। एंड लास्ट में हमने फिर से एक इशू कर लिया फोर्टी के जी एंड इस बार हमें find we have to find the price of the issue. अच्छा, तो LIFO मेथड में जो हमारे हम सबसे पहले वो वाला material इशू करेंगे जो हमें रिसीव हुआ हो सबसे लास्ट में, ठीक है। FIFO में तो हम ये करते थे ना कि हमें अगर ये 150 यूनिट्स हमें इशू करने हैं तो सबसे पहले हम ये वाले material इशू कर लेते थे, और फिर अगर इसमें से पूरे नहीं होते थे तो बाकी हम इसमें से इशू कर देते थे। बट इसमें इस तरह नहीं होगा, इसमें सबसे पहले हम वो वाले material इशू करेंगे जो सबसे लास्ट में हमें आए हैं। अब हमें 150 ये इधर हम अच्छा यही इधर ही हम सोल्यूशन भी कर लेते हैं, ठीक है। इधर हम फिर क्या लिख देंगे, ये टोटल सोल्यूशन, ये क्वेश्चन भी है, सोल्यूशन भी इधर ही साथ ही करते हैं। अच्छा, तो अभी हमने इशू करने हैं 150 यूनिट्स एंड हमें कौन से मेथड यूज़ करना है, हमने यूज़ करना है LIFO method, last in first out. Last in first out मतलब जो हमारे सबसे लास्ट में आया है उसको सब, हम सबसे पहले आउट करेंगे, इशू करेंगे। अच्छा, तो हमें ये 150 हमें इशू करने हैं, 150 हमें इशू करने हैं, तो हम पहले सबसे जो आखिर में हमारे पास आए हैं हम वो इशू करेंगे। तो क्या होगा, ये 150 यूनिट्स हम इशू करेंगे इससे, क्योंकि ये हमें सबसे लास्ट में रिसीव हुए हैं, ठीक है। तो ये ख़त्म हो जाएगा, यहाँ पे 50 यूनिट्स रह जाएंगे और ये, ये material इशू हो जाएगा, ठीक है। ये material इशू हो जाएगा कितने का, 150 मल्टीप्लाई कर, कौन से रेट का हमने इशू किया, हमने इशू किया है डॉलर थ्री वाला material के 150, ठीक है। 150 यूनिट्स हमने इशू किए हैं डॉलर थ्री के, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगी, 50, यहाँ पे 150 मल्टीप्लाई थ्री is equal to, इससे आता है 450 या 450, तो ये हो गया हमारे पास 450, ठीक है। अच्छा, अब फिर से हमने परचेज़ कर लिए हैं 180 के 4 पे। अच्छा, एंड उसके बाद हमने फिर से इशू करने हैं 200, 200 यूनिट्स हमें फिर से इशू करने हैं। अच्छा, इस बार भी हम वही करेंगे जो हमें सबसे लास्ट में ऑर्डर रिसीव हुआ हो ना, हम उसी ही ये 200 के जी यूनिट जो है ये हम उसी ही इशू करेंगे। तो सबसे लास्ट में हमें आया है 180 का, इस इशू इस इशू के मुताबिक हमारे पास लास्ट ऑर्डर जो है परचेज़ का वो ये वाला है ना 180 का। तो 200 है 180 ये 200 तो इसमें पूरे नहीं हो सकते 20 तो फिर भी रहते हैं। तो 180 हम इसमें से, ये 200 में से 180 यहाँ पे 20 रह जाएगा ना 180 हमने इशू कर लिए। कौन से प्राइस के? 180 हमने ये वाले इशू कर लिए, जो कि है डॉलर फोर पर के जी ठीक है तो इससे आता है सेवन ट्वेंटी यस। अच्छा अभी दो ट्वेंटी यूनिट्स हमें अब और भी इशू करने हैं जो कि इसमें पूरे नहीं हो सके, ये ख़त्म हो जाएंगे। अच्छा तो ये ट्वेंटी यूनिट्स जो है ये हम इशू करेंगे इससे, ये जो रह गए हैं ना, जो रह गए हैं ये हम इसे इशू करेंगे और ये ख़त्म हो जाएंगे, ये रह जाएंगे थर्टी और ये ख़त्म हो जाएंगे। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, ट्वेंटी यूनिट्स हमने इशू कर लिए हैं। कौन से रेट वाले? ये हमने इशू कर लिए हैं, ये इसका रेट क्या है, डॉलर थ्री पर के जी। तो डॉलर थ्री हमें लिखेंगे तो यहाँ पे सिक्सटी आ जाएगा, जो कि बनता है इन दोनों का, इन दोनों का सम क्या बनता है, सेवन एटी। ठीक है, ओके, ये भी इशू हमारे पास हो गया। अब फिर से हमने परचेजेस के लिए हैं एंड उसके बाद हमें फिर से इशू करने हैं फोर्टी यूनिट्स, क्योंकि हम ये LIFO मेथड कर रहे हैं, लास्ट इन फर्स्ट आउट। तो सबसे लास्ट में जो हमारे पास ऑर्डर रिसीव हुआ होगा, हमने लास्ट में जो material परचेज़ किया होगा, सबसे पहले हम वही इशू करेंगे। तो इस इशू के मुताबिक हमारे पास लास्ट वाली रिसीव ऑर्डर ये है, तो सबसे तो हम इशू यही ही करेंगे ना। अच्छा, तो ये हमारे पास फोर्टी ख़त्म हो जाएंगे, यहाँ पे हम फोर्टी लिख लेंगे, फोर्टी मल्टीप्लाई। अच्छा, यहाँ पे हमने फोर्टी इससे इशू कर लिए तो ये हमारे पास रह जाएंगे थर्टी। ओके, एंड ये डॉलर फाइव के हैं, डॉलर फाइव के हम डॉलर फाइव के जो यूनिट परचेजेस थे, डॉलर फाइव पर के जी के जो परचेजेस थे, हमने उसमें से फोर्टी यूनिट्स इशू कर लिए हैं, तो हम फोर्टी को मल्टीप्लाई करेंगे डॉलर फाइव के साथ, तो इससे आ जाएगी टू हंड्रेड। तो ये हमारी लास्ट परचेज इशू हो गई। ठीक है, अच्छा अब आते हैं उन क्वेश्चंस पे, उन क्वेश्चंस पे आते हैं जो हमें आंसर करने थे। ठीक है, पहला क्वेश्चन था वैल्यू ऑफ इशू और वैल्यू ऑफ इशू को हम प्रोडक्शन cost भी कहते थे, हमें वो फाइंड करनी है। अच्छा, वैल्यू ऑफ इशू को फाइंड कर लेते हैं। चलो, तो वैल्यू ऑफ इशू को फाइंड करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें जितने भी हमने material इशू किया है ना, जितने भी यूनिट्स हमने इशू किए हैं उनकी प्राइस को हम ऐड करेंगे तो उनसे आ जाएगी वैल्यू ऑफ इशू। तो देख लेते हैं, सबसे पहला इशू जो हमने किया है ये वाला, उसकी प्राइस है 450, और दूसरा जो हमने इशू किया है material उसकी प्राइस है 780, एंड लास्ट वाले की प्राइस जो है वो है 200। तो क्या करेंगे, 450 plus 780, 450 plus 780 plus 200, तो इससे हमारे पास क्या आएगा, इससे हमारे पास आ जाएगा 1430। ओके, तो ये तो हमारा पहला क्वेश्चन आंसर हो गया। हमारे पास वैल्यू ऑफ इशू आ गई, या फिर इसको हम प्रोडक्शन cost भी कहते हैं, वो भी आ गई, ठीक है। ओके, और दूसरा जो क्वेश्चन था हमारे पास कि वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक कितनी है, हमारे पास जो स्टॉक रह गया है उसकी कीमत कितनी है, हमारे पास कितने का माल बचा है स्टोर में। ये तो हमने इशू कर लिया ना, इतना माल तो हमने इशू कर लिया, ये डॉलर है, ठीक है। अब हमारे पास जो माल बचता है वो कितना है, तो देख लेते हैं अभी। ओके, ये यूनिट्स कंप्लीटली रह गए हैं स्टोर में, हमने इशू नहीं किए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हंड्रेड कितना है इसकी प्राइस, कितनी है इसकी प्राइस है डॉलर टू पर के जी, तो हम क्या करेंगे, hundred multiply two. Okay, value of value of issue, sorry value of closing stock hundred units रह गए हैं डॉलर टू वाले, प्लस और देख लेते हैं और कौन कौन से रहते हैं। चलो यहाँ पे रह गए हमारे पास थर्टी यूनिट्स हमारे पास रह गए हैं, कौन से के, डॉलर थ्री के, ठीक है। ओके, तो हम लिखेंगे थर्टी यूनिट्स हमारे पास रह गए हैं डॉलर थ्री के। ओके जी, और, और हम देखते हैं कि कौन से रह गए हैं। ये तो हो गया, अच्छा ये हमारे पास कम्प्लीटली जा चुके हैं, इशू हो चुके हैं। और यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे material हमारे पास थर्टी यूनिट्स हमारे पास रह गए हैं। कौन से? डॉलर फाइव के। तो हम क्या करेंगे, dollar thirty multiply dollar five, तो इससे हमारे पास आ जाएगी, इससे हमारे पास आ जाएगी फोर फोर फोर्टी, ठीक है। तो ये आ गई हमारे पास वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक। अच्छा, जो थर्ड क्वेश्चन है जो हमसे पूछा जा सकता है वो क्या है, उसको हमने आंसर करना है, वो है इश्यूड रेट्स। हमने जो material इशू किया है वो वो कौन कौन से रेट्स पे है, ठीक है, वो कितने रेट्स पे हमने इशू किया है, तो देख लेते हैं अभी। आ जाते हैं हम अपने material इशू के कॉलम पे। अच्छा, तो देख लेते हैं भाई 150 यहाँ पे हमने कौन से रेट का 150 यूनिट्स हमने इशू किए हैं डॉलर थ्री के, एक रेट हो गया हमारे पास। यहाँ पे हमने इशू किए हैं 180 डॉलर फोर के, डॉलर फोर के दो रेट्स हो गए। अच्छा, यहाँ पे फिर से हमने इशू किए हैं डॉलर थ्री की, क्योंकि थ्री यहाँ पे हमने फिर से पहले से मेंशन कर लिया है, तो यहाँ पे फिर से हम दोबारा मेंशन नहीं करेंगे, दोबारा हम इसको नहीं गिनेंगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे हमने इशू किए हैं फोर्टी, फोर्टी यूनिट्स डॉलर फाइव के, ठीक है। तो कौन से कितने रेट हो गए हमारे पास, एक दो तीन, हमने तीन रेट्स पे इन्वेंट्री को इशू किया है, इन इशू रेट, तो हम यहाँ पे लिखेंगे थ्री रेट्स। अगर हमसे पूछा गया कि वो कौन कौन से रेट्स हैं, वो है थ्री फोर एंड फाइव, ठीक है। तो ये था हमारे पास LIFO method, last in first out, ठीक है। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा, अ, अगर नहीं आया तो आप रिवाइंड करके देख सकते हैं। एंड अब हम पढ़ने जा रहे हैं Average cost, एवको, इसको हम लिखते हैं, एवको लिखते हैं शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है। अच्छा, तो Average cost हम फाइंड करने जा रहे हैं कि हम Average cost के ज़रिए material costing कैसे करते हैं। ओके, Average cost में जो मेथड है उसका नाम है पीरियोडिक Average cost, ठीक है, periodic average cost.
ओके तो लिख लेते हैं एग्जाम्पल, सेम एग्जाम्पल लिख लेते हैं जो हमने ऊपर कर लिया एंड उसको सॉल्व करते हैं पीरियोडिक Average cost के ज़रिए। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं quantity, cost per unit and यहाँ पे हम लिख लेते हैं टोटल। सबसे पहले हमने परचेजेस किए हंड्रेड के जी के डॉलर टू पर के जी, तो टोटल हमारे पास टू हंड्रेड बनते हैं, डॉलर टू हंड्रेड। फिर से हमने परचेजेस किए टू हंड्रेड के जी के एंड इस बार हमने परचेजेस जो किए हैं वो है डॉलर थ्री पर के जी एंड यहाँ पे हमारे पास सिक्स हंड्रेड आ रहा है भाई। उसके बाद हमने इशू किए, इशू हमने कितने किए, वन फिफ्टी हमने इशू किए, जिसकी cost पर यूनिट हमें नहीं पता एंड हमें फाइंड करनी है। हमने फिर से परचेजेस कर लिए हैं वन एटी के, वन एटी के जी हमने परचेज कर लिए हैं और इस पर हमने जो किए हैं वो है डॉलर फोर पर के जी, तो इसे आता है नाइन हंड्रेड। नाइन हंड्रेड कहाँ से आते हैं भाई, सेवन ट्वेंटी आता है। उसके बाद हमने फिर से इशू कर लिए हैं material को। कितने यूनिट्स हमने इशू कर लिए हैं, इस बार हमने टू हंड्रेड यूनिट्स इशू कर लिए हैं, टू हंड्रेड के जी हमने इशू कर लिए हैं। प्राइस हमें फाइंड करनी है। फिर से हमने परचेजेस कर लिए हैं, कितने परचेजेस, सेवेंटी, सेवेंटी के जी हमने फिर से परचेज़ किया material है। इस बार हमने जो परचेज़ किया वो हमें आया है डॉलर फाइव पर के जी का, तो इस हिसाब से इसकी प्राइस बनती है थ्री हंड्रेड। एंड हमने लास्ट में फिर से इशू कर लिए हैं material को एंड इस बार हमने इशू किया है वो है फोर्टी के जी, तो इस फिर से हमने फाइंड करनी है इसकी cost. ओके, तो अब हम फाइंड करेंगे value of issue, value of closing stock and इस periodic cost में हमसे ये नहीं पूछा जा सकता, ठीक है, हमसे periodic cost में ये क्वेश्चन नहीं पूछा जा सकता कि हमने जो material इशू किया है वो कौन से रेट्स पे हमने इशू किया है, तो ये हमसे इस, इस मेथड में नहीं पूछा जा, पूछा जा सकता, क्यों इसमें, क्योंकि इसमें फाइंड हो ही नहीं सकते, ठीक है। हमसे इस क्वेश्चन में पूछ, सिर्फ value of issue and value of closing stock हमसे पूछा जा सकता है, ठीक है।
और जो कि हम इसमें आंसर करेंगे सिर्फ वही। अच्छा, तो इसके लिए ना periodic average cost जो है इसके लिए एक फार्मूला है जो कि हमें याद करना होगा एंड वैल्यूज़ फिर हमने उसमें पुट करनी होगी ऊपर given values. Periodic average cost is equal to cost of opening stock plus cost of all purchases. समझाता हूँ मैं। And opening stock units plus all purchases units. अच्छा, क्या मतलब हुआ इसका भाई? Average cost को हम फाइंड करने के लिए सबसे पहले हमें ये फार्मूले में ये वैल्यूज़ पुट करनी पड़ेंगी कि cost of opening stock plus cost of all purchases. Opening stock तो अब इस क्वेश्चन में हमारे पास है नहीं, अगर गिवन होता तो यहाँ पे होता कि ओपनिंग स्टॉक इतना है, मतलब थ्री हंड्रेड के जी हमारे पास पहले से ओपनिंग स्टॉक पड़ा हुआ है, उसकी कीमत ये है एंड ये है, तो सिंपली वो हमने इसमें से ऐड करने हैं जो कि इस क्वेश्चन में हमने नहीं लिए। अच्छा, तो ये वैल्यूज़ हम पुट करेंगे उसमें, क्योंकि ओपनिंग स्टॉक तो हमारे पास है नहीं, एफ को average cost, periodic average cost, ठीक है, इसको हम शॉर्टकट इस तरह लिखेंगे periodic average cost. तो ठीक है, वैल्यूज़ पुट करते हैं। ओपनिंग स्टॉक तो हमारे पास है नहीं, तो ज़ीरो प्लस ये ज़ीरो हो जाएगा ना क्योंकि है नहीं। Cost ऑफ ऑल परचेजेस, हमने जितने भी परचेजेस किए हैं उन तमाम की कीमत यहाँ पे हम ऐड कर देंगे। ओके, हमने ये वाली परचेज़ की है, ठीक है, ये वाली परचेज़ की है जिसकी टोटल कीमत 200 है, ये वाली परचेज़ की है जिसकी टोटल कीमत 600 है, ये वाली की है 720 एंड ये 300 की। तो हम इन सबको यहाँ पे प्लस करेंगे, 200, 600, 200, 600, 720 plus 300। Okay okay, and opening stock units जो कि हमारे पास नहीं है, ज़ीरो प्लस ऑल परचेजेज यूनिट्स, हमने तमाम जो परचेजेज किए हैं वो यूनिट्स कितने हैं, यूनिट्स मतलब क्वांटिटी कितनी है, केजीज कितने हैं, यूनिट्स हमारे पास ये हैं, ये हमारे पास तमाम यूनिट्स है, ये cost पर यूनिट है एंड ये टोटल प्राइस है, ठीक है। अच्छा, तो हमने यूनिट्स हंड्रेड, हंड्रेड यूनिट्स पहले परचेज़ किए, फिर टू हंड्रेड यूनिट्स परचेज़ किए, फिर वन एटी परचेज़ किए एंड देन सेवेंटी। तो hundred plus two hundred plus one eighty, hundred plus two hundred plus one eighty plus seventy, ठीक है। ओके, इसको हम फाइंड करेंगे तो इससे आ जाएगी हमारे पास एक वैल्यू जो कि है one eight seven zero divided by five fifty, और हमारे पास वैल्यू आ जाएगी एक पीरियोडिक Average Cost की जो कि थ्री पॉइंट फोर पर के जी। ये हमारे पास आ गई पीरियोडिक Average Cost का रेट, ठीक है। ये हमारे पास आ गया पीरियोडिक Average Cost का रेट, ठीक है। अब हम इससे फाइंड करेंगे value of issue and value of closing stock. Okay, सबसे पहले तो ये फार्मूले में, इस फार्मूले में ये वैल्यूज़ पुट करनी है, ठीक है। वैल्यू में पुट करने के बाद इसको कैलकुलेट करें। कैलकुलेट करने के बाद जो वैल्यू आ जाएगी वो क्या होगी, पीरियोडिक Average Cost की रेट होगी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जब रेट आ जाएगा तो उसके बाद हम करेंगे वो जो हमारा, जो हमसे क्वेश्चन पूछा गया होगा हम सिंपली वो सॉल्व करेंगे। फॉर एग्जांपल हमसे पूछा गया है वैल्यू ऑफ इशू फाइंड करो, तो पीरियोडिक Average Cost में हम वैल्यू ऑफ इशू कैसे फाइंड करेंगे? हम देखेंगे कि हमसे, हमने कितने यूनिट्स इशू किए हैं और उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे रेट के साथ, ठीक है। अब इशू के यूनिट्स को देखो, सबसे पहले हमने इशू किए हैं 150 यूनिट्स, फिर हमने इशू किए हैं ट्वेंटी टू हंड्रेड यूनिट्स, और उसके बाद हमने लास्ट में इशू किए हैं सेवेंटी यूनिट, फोर, फोर्टी यूनिट्स। तो 150 प्लस 200 प्लस 40 ये हमने इशू किया है। इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे रेट के साथ 3.4, जो कि है हमारे पास 3.4, ठीक है। तो इससे हमारे पास वैल्यू आ जाएगी जो कि है One three two six. तो हमारे पास वैल्यू ऑफ इश्यू जो आ गई है वो है one three four o two six, कि जो हमने material को इशू किया था उसकी प्राइस ये है, ठीक है। और फॉर एग्जांपल हमसे दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है, वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक। तो वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक के लिए हम करेंगे ये कि हमारे पास जो टोटल यूनिट्स थे, मतलब जो हमने परचेज़ किए थे यूनिट्स एंड जो हमने इशू किए यूनिट, उससे हम निकाल लें। अच्छा देख लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि हमने जितने कितने यूनिट्स परचेज़ किए हैं, हमने कितने यूनिट्स परचेज़ किए वो हमने ऑलरेडी यहाँ पे लिए हैं, ठीक है। फिफ्टी फाइव फिफ्टी यूनिट्स हमने परचेज़ किए हैं, ठीक है, जो कि कहाँ से आए, यहाँ से आए, यहाँ से। देखो पहले हमने हंड्रेड यूनिट्स परचेज़ किए, फिर टू हंड्रेड यूनिट परचेज़ किए, उसके बाद वन एटी परचेज़ किए एंड then seventy purchase किए। इन सबको प्लस करके बनता है फाइव फिफ्टी। तो हम क्या करेंगे कि फाइव फिफ्टी माइनस इशूड यूनिट्स, हमने जितने यूनिट्स इशू किए हैं वो कितने हैं। अब इशू यूनिट्स हमने फाइंड किए हैं, ये one fifty, two hundred plus forty, ये कहाँ से आए हैं, ये यहाँ से आए हैं। हमने देखो पहले इशू किए हैं, पहले वन फिफ्टी यूनिट्स हमने इशू किए हैं, फिर टू हंड्रेड इशू किए हैं, फिर फोर्टी इशू किए हैं। तो इससे हमारे पास क्या आता है, इससे हमारे पास आता है थ्री नाइन्टी। थ्री नाइन्टी यूनिट्स हमने इशू किए हैं। अब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे रेट के साथ थ्री पॉइंट फोर, ठीक है। तो इससे हमारे पास क्या वैल्यू हो जाएगी, five forty, five forty, five forty four आती है वैल्यू। तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी फाइव फोर्टी फोर, ठीक है। तो हमारे पास वैल्यू ऑफ इशू भी आ गई, वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक भी आ गया। एंड तीसरा जो हमारा क्वेश्चन था रेट्स, वो इस क्वेश्चन में बिल्कुल भी नहीं पूछा जा सकता, वो पीरियोडिक Average Cost में नहीं पूछा जाता, ठीक है, क्योंकि इसमें फाइंड ही नहीं होता। तो ये था हमारा life, LIFO and average cost. तो I hope आपको समझ आ गया होगा, बहुत ही इजी है। अगर आपको समझ नहीं आया तो आप दोबारा रिवाइंड करके देख सकते हैं। एंड इसके बाद हमारे जो टॉपिक्स हैं इसी ACCOUNTING फॉर MATERIAL के चैप्टर में वो थोड़े से रह गए हैं।
आ, उसके बाद एक छोटा सा टॉपिक है ऑर्डरिंग इन्वेंट्री, ठीक है। ऑर्डरिंग इन्वेंट्री जो कि बहुत ही सिंपल है, इंशाल्लाह उस लेक्चर में हम वो कवर करेंगे। अच्छा, अब LIFO और LIFO FIFO का जो ए, हमने पढ़े हैं Average cost, इसमें एक कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट क्या है समझाता हूँ मैं। कॉन्सेप्ट ये है कि हमने पहले फाइंड की वैल्यू ऑफ इशू को, फिर वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक को, एंड then हम देखेंगे प्रॉफिट को। देखो, अगर हम LIFO use FIFO use करें, अच्छा इसको मैं थोड़ा ऊपर लिख लेता हूँ, स्पेस कम पड़ रहा है। अगर हम FIFO यूज़ करेंगे तो वैल्यू ऑफ इशू कितनी होगी, LIFO यूज़ करेंगे तो वैल्यू ऑफ इशू कितनी होगी, एवको यूज़ करेंगे तो वैल्यू ऑफ इशू कितनी होगी। हमने FIFO जब यूज़ किया था, अगर हम FIFO मेथड यूज़ करेंगे तो सबसे पहले हम वो वाली जो वो वाला material इशू करेंगे जो सबसे पहले आया हो हमारे पास। अच्छा, ये मेथड जो है, ये कंसेप्ट जो है ना, ये है इफ़ प्राइस कॉन्स्टेंटली इंक्रीजिंग, अगर प्राइस बढ़ रही है ना, फॉर एग्जांपल पहले ऑर्डर पे हमें हमारा जो material था वो हमें मिला था डॉलर टू पर के जी, दूसरा ऑर्डर जो हमारा था वो हमें मिला था डॉलर फाइव पर के जी, ठीक है, एंड तीसरा जो हमारा ऑर्डर था वो हमें मिलता डॉलर सिक्स पर के जी। अगर प्राइस बढ़ रही है, प्राइस प्राइस बढ़ रही है ना, पहले टू था फिर फाइव फिर सिक्स, तो इस इफ़ प्राइस इंक्रीजेस कॉन्स्टेंटली तो हमारे पास ये वाला कंसेप्ट uh, अप्लाई होगा जो कि मैं बता रहा हूँ। अगर हमारे पास प्राइस बढ़ रही है ना तो FIFO मेथड हमें इस्तेमाल करेंगे, मतलब अगर हमारे पास प्राइस बढ़ रही है और हम FIFO मेथड यूज़ कर रहे हैं तो हमारे पास वैल्यू ऑफ इशू जो है वो कम होगी। मतलब हमने जो material इशू किया है ना वो उसकी वैल्यू कम होगी। क्यों कम होगी? क्योंकि सबसे पहले हमने वो वाला material इशू को किया होगा जो हमें सबसे पहले आया है, और जो हमें सबसे पहले आया है उसकी उसकी प्राइस कम होगी ना, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं कि अगर प्राइस इंक्रीज़ हो रही है, हम इस केस में पढ़ रहे हैं, in in case if price constantly increasing, अगर प्राइस बढ़ रही है और हम यूज़ कर रहे हैं FIFO मेथड तो वैल्यू ऑफ इशू जो होगी वो कम होगी। क्यों? क्योंकि हमने सबसे पहले वो वाला ऑर्डर इशू करना है जो हमें सबसे पहले रिसीव हुआ हो, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। तो फर्स्ट इन में जो हमारे पास रिसीव रिसीव हुआ होगा वो तो उसकी प्राइस तो कम होगी ना as compare to other order जो कि हमें बाद में रिसीव हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लेस लिखेंगे and value of closing inventory या क्लोजिंग स्टॉक। अच्छा, अब FIFO जब हम यूज़ करेंगे ना, for example order one, order one पे हमें मिला है डॉलर टू पर के जी, ऑर्डर टू पे हमें मिला है डॉलर थ्री पर के जी, ऑर्डर फोर पे हमें मिला है डॉलर फोर पर के जी, थ्री पर, ओके। अब अगर हम वैल्यू ऑफ इशू की बात करें FIFO मेथड को यूज़ करते हुए, तो सबसे पहले हम इशू करेंगे ये वाला, और ये वाला जो है ये सबसे सस्ता है, है ना। तो वैल्यू ऑफ इशू जो होगी वो FIFO मेथड में लेस होगी, वैल्यू ऑफ इशू हमारे पास कम होगी क्योंकि हमने सबसे सस्ता वाला प्रोडक्ट material जो है वो हमने प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को इशू किया है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक की। अगर हम FIFO मेथड यूज़ कर रहे हैं और प्राइस इंक्रीज़ हो रही है तो इस कॉन्सेप्ट में, इस इन इस केस में हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक जो है वो क्या होगी, वो हाई होगी। क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू क्या होगी, वो हाई होगी। क्यों? क्योंकि सबसे पहले हमने जो cost, सबसे पहले material जो है हमने वो वाला इशू किया होगा जो कि सबसे सस्ता होगा और हमें सबसे पहले रिसीव हुआ होगा। तो हमने डॉलर डॉलर टू का तो इशू कर लिया, अब हमारे पास बचते हैं डॉलर थ्री एंड फोर जो कि हाई है वैल्यू में as compare to value of value of issue से। तो हमारे पास क्या हो जाएंगे, हमारे पास वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। वैल्यू जो हमारे पास material रहता है उसकी उसकी वैल्यू ज़्यादा, उसकी मतलब उसकी वैल्यू ज़्यादा होगी, वो एक्सपेंसिव होगा, ठीक है। ओके, ये आपको समझाने के लिए था। अब आते हैं अपने टॉपिक की तरफ।
जब हमारे पास उसकी प्राइस कम होगी ना वैल्यू ऑफ इशू की, अगर हमारे पास उसकी प्राइस कम होगी तो हम उसमें से प्रॉफिट ज़्यादा कमा सकेंगे, ठीक है। अगर एक वो प्रोडक्ट है मेरे पास, उसकी वैल्यू फॉर एग्जांपल फाइव थाउजेंड है, तो इसमें मेरा मार्जिन ऑफ प्रॉफिट जो है वो कम होगा, क्योंकि ये फिर बहुत एक्सपेंसिव हो जाता है। अगर मैं इसमें से हज़ार रुपये अपने लिए भी कमाऊँ तो फिफ्टी फाइव थाउजेंड का ये ख़ुद प्रोडक्ट है, तो इसमें फिर हमें इतना प्रॉफिट नहीं मिलता। अगर फाइव थाउजेंड है तो हमें इसमें से अगर हम बहुत ज़्यादा के लिए तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड हमें प्रॉफिट मिल जाता है। अगर प्राइस हाई है तो पर, अगर प्राइस हाई है तो प्रॉफिट कम होगा। अगर प्रॉफिट अगर प्राइस कम है अगर प्राइस अगर प्राइस कम है तो प्रॉफिट ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे हमारे पास प्राइस जो है वो कम है, प्राइस क्या है, कम है, तो प्रॉफिट हमारे पास ज़्यादा होगा, ठीक है। मैं थोड़ा डिटेल में जा रहा हूँ, आप कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। अब आते हैं FIFO मेथड पे। अगर प्राइस, अगर सेम केस है, प्राइस कॉन्स्टेंटली इंक्रीज होते जा रहे हैं, मतलब पहले डॉलर वन पे आया, फिर डॉलर टू पे आया, फिर डॉलर थ्री पे आया, इसी तरह अगर प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं और हम यूज़ कर रहे हैं FIFO, ठीक है। ऑर्डर वन हमें मिला है डॉलर टू पर कीजिए, ऑर्डर टू हमें मिला है डॉलर थ्री पर कीजिए, थ्री हमें मिला है फोर पर कीजिए। अब देखो, अगर हम FIFO मेथड यूज़ कर रहे हैं तो सबसे पहले हम वो वाला प्रोडक्ट इशू करेंगे जो हमें सबसे लास्ट में रिसीव हुआ होगा, और जब जो हमें सबसे लास्ट में रिसीव हुआ होगा इस केस में, इस केस में वो क्या होगा, सबसे एक्सपेंसिव होगा। तो सबसे एक्सपेंसिव प्रोडक्ट हम material जो है वो हम इशू करेंगे। तो हमारे पास वैल्यू ऑफ इशू क्या होगी, हायर होगी। तो हमारे पास क्या होगी, ये वाली, ये हाई होगी, ठीक है। एंड ये तो हमने एक्सपेंसिव जो material था वो तो हमने इशू कर लिया। अब हमारे पास जो बचता है टू एंड थ्री वो तो फोर से कम है ना, मतलब वो तो इस वाले ऑर्डर की प्राइस से कम है। तो हमारे पास वैल्यू जो हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक में वैल्यू बचेगी, जो हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक में यूनिट्स बचेंगे उसकी कीमत जो है वो कम होगी, वो क्या होगी, लेस होगी। एंड अगर प्राइस ज़्यादा है तो प्रॉफिट हमारे पास उसमें से हमारा प्रॉफिट लेस होगा, कम होगा, ठीक है।
अब आते हैं एफको पे। अगर हम एफको मेथड यूज़ करें तो हमारे पास value of issue value of issue आएगी बिटवीन FIFO एंड LIFO. मतलब हमने जब FIFO में वैल्यू ऑफ इशू फाइंड किया और फिर LIFO में वैल्यू ऑफ इशू फाइंड की तो एफको में वो वो वैल्यू हमारे पास इन दोनों के बीच में आ रही होगी, ना ना FIFO से कम होगी, ना LIFO से ज़्यादा होगी, ठीक है? सेम इसी तरह क्लोजिंग स्टॉक भी, कि क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू भी हमारे पास कम, न के FIFO से कम होगी एंड न LIFO से ज़्यादा होगी, इन दोनों के बीच में होगी एंड प्रॉफिट भी इन दोनों के बीच में ही होगा। अब देखते हैं कि क्या बाकी ये सच है, जो हमने पिछले एग्जाम्पल सॉल्व किए हैं ना, उनमें से ये सब है। तो पहले आते हैं हम FIFO की वैल्यू ऑफ इशू को नोट कर लेते हैं एंड then LIFO की वैल्यू ऑफ इशू को नोट कर लेते हैं एंड then average cost की वैल्यू ऑफ इशू को नोट कर लेते हैं, ठीक है? ओके तो ये हमने FIFO का क्वेश्चन जो हमने किया था, इसमें पहले हम नोट करेंगे वैल्यू ऑफ इशू को। FIFO में वैल्यू ऑफ इशू जो है वो है one one sixty one one sixty याद रखिएगा। FIFO में जो है वैल्यू ऑफ इशू है वो है वन वन सिक्सटी। अब हम जाते हैं, अब हम देखते हैं LIFO की वैल्यू ऑफ इशू को। ये है FIFO का अभी जो हमने एग्जांपल किया, इसकी हम वैल्यू ऑफ इशू को देख लेते हैं। इसकी वैल्यू ऑफ इशू है one one four thirty, one one sixty, one one sixty जो है वो FIFO का था एंड इसका जो है one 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 four thirty है। एंड अब हम देख लेते हैं एफको का। ये हमने एफको से सॉल्व किया सॉल्व किया है। इसमें हमारे हमारे पास जो वैल्यू आई है वो है वन थ्री टू सिक्स। <clears throat> यहाँ पे देख लेते हैं हम वन वन, यहाँ पे हमारे पास वैल्यू जो आई है वो है one one six two one four one four, यहाँ पे वैल्यू जो थी one four thirty, one four thirty and one three twenty six. अब देखो FIFO में जो यही सेम एग्जांपल हमने किया था उसकी, उसमें से वैल्यू ऑफ इशू थी वन वन सिक्स ज़ीरो, LIFO पे हमने किया तो उसकी वैल्यू ऑफ इशू हो गई वन फोर थ्री ज़ीरो और एफको में हमने किया one three two six. One three two six जो है ये इन दोनों के बीच में है, ना इससे ज़्यादा है ना इससे ज़्यादा है ना इससे कम है, ठीक है। अच्छा, अब देख लेते हैं वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक को।
ये था हमारे पास FIFO का एग्जांपल। इसमें हम देखेंगे वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक। इसमें वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक है सेवन टेन। अब आते हैं LIFO पे। इसमें हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू जो है वह है four forty, seven ten four forty. एफको पे आते हैं, एफको पे हमारे पास है five, closing stock five four four, मैं तो भूल गया भाई। अच्छा यहाँ पे क्या था, seven ten, seven ten four forty. यहाँ पे हमारे पास है seven, seven ten four forty. एफको में हमारे पास है फाइव फोर फोर। अब देखो यही सेम एग्जांपल हमने तीन मेथड से किया। जब हमने LIFO से किया, FIFO से किया तो हमारे पास उसमें से वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक जो है वो सेवन टेन आ गई एंड FIFO में फोर फोर्टी, एफको में फाइव फोर फोर। तो ये प्रूव हो गया, मतलब देखो अब value of closing stock FIFO में ज़्यादा है, LIFO में कम है एंड एफको में इनके बीच है, इनके दरमियान ही है, ना इससे कम है ना सॉरी इनके दरमियान ही है, ठीक है, ना इससे कम है ना इससे ज़्यादा है, ठीक है। तो ये था concept if price constantly increasing. अब अगर प्राइस कॉन्स्टेंटली डिक्रीज होती जाएगी तो ये बिल्कुल ऑपोजिट होता जाएगा, ये हो जाएगा हाई, ये हो जाएगा लेस, ये हो जाएगा लेस एंड ये हो जाएगा हाई, लेस, हाई एंड ये तो हमेशा दरमियान में ही रहेगा, ठीक है। तो ये था एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट जो कि इस पूरे लेक्चर का मतलब एक समरी कह लीजिए आप, वही था, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा, इतना मुश्किल नहीं है। आप दोबारा रिवाइंड करके देख लीजिए अगर आपको कोई समझ नहीं लगी। एंड आफ्टर that comment कर लीजिएगा अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए। तो चलो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम फिर पढ़ेंगे एक दो टॉपिक जो कि शॉर्ट है, इतने ज़्यादा नहीं है, एंड उसमें फिर हमारे पास ये वाला चैप्टर इंशाल्लाह कवर हो जाएगा। चलो।